बात करेंगे बिहार की तो बिहार में एक बार फिर से सियासी गहमागा मी बढ़ गई है मुखिमंत्री नतीश कुमार राबडी आवास पहुँचते हैं और उसके बाद लालू यादों से मुलाकात करते हैं तो इस वक्त की बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं मुख्यमंत्री नतीश कुमार राबडी आवास पहुंचे और उन्होंने राज़त सुप्रीमो लालू प्रशाद यादव से मुलकात की है ये मुलकात कई मायनों में बेहद एहम बताई जा रही है इस मुलकात की क्या कुछ मायने है इसको जानने और समझने की कोशिस करेंगे सिधार रूख करेंगे अपने समाधाता गौतम का जो हमारे साथ जुड़े हुए है गौतम मुख्यमंत्री नतीश कुमार की मुलकात हुई है लालू यादव से सियासिय द्रिष्टी कोन से कैसे देखते हैं आप इस मुलकात को तो ये मुलकात के मायने क्या है बिहार के मुख्यमंत्री नतीश कुमार लालू प्रशाद से मिले है इस मुलकात के क्या मायने है ये जानने और समझने की कोशिस करेंगे इस इधार रूख करेंगे अपने समाधाता गौतम का जो हमारे साथ जुड़े हुए हैं गौतम मुख्यमंत्री नतीश कुमार ने मुलाकात किये है लालू प्रशाद यादो से क्या कुछ माईने हैं इसके गौतम तो आपको बता दें कि बिहार के मुख्यबंतरी नतीश कुमार ने लालुयादव से मुलकात की है और इस मुलकात को बेहद एहब माना जा रहा है क्योंकि अभी जिस तरीके से बिहार में राजलीतिक हलचल है उसे देखते हुए भी ये जो मुलकात है बेहद एहब माना जा रहा है आज मुख्यमंतरी नतीश कुमार आबड़ी आवास पहुचते हैं और उसके बाद लालुयादव से उनकी मुलकात होती है और इस मुलकात को बेहद एहब माना जा रहा है कई माइनों में सियासी माइनों में भी अगर हम इसे समझने और जाने की कोशिश करें तो ये मुलकात बहुत एहम है ये मुलकात आज हुई है मुख्यमंत्री नतीश कुमार की लालुयादों से तो इस मुलकात के क्या कुछ माइने हैं ये जानने और समझने की कोशिश करते हैं सीधे रुक करेंगे समाधाता गौतम का जो हमारे साथ जुड़े हुए है गौतम आज मुख्यमंत्री की मुलकात हुई है लालुयादों से सियासी दृष्टिकोन से कैसे देखते हैं आप इस मुलकात को पहुचे थे और मुख्यमंत्री निती कुमार मैं आपने सहयोगी को कहूंगा कि दिखाए कि कि रास्ते से वह आये थे और पट्टा एयरपूर्ट के रास्ते से वह सीधा अपने आवास की तरफ बर रहते हैं साथ में तेजस्वी यादव भी मौजूद थे मगर तेजस्वी यादव अचानक से मुख्यमंत्री से बाचीत होती है और बाचीत के साथ ही वह सीधा राबरी आवास के अंदर प्रवेश करते हैं और सिधे तोड़ पे लालो परशाद यादव से मुलाकात होती है, हलाकि मुलाकात के वक्त लालो परशाद यादव से उनके स्वास्त को लेकर बाचीत हुई ये तुताय है और राबरी आवास पर कोई सी ड्यूल नहीं था कि मुखमंत्री नीतिज कुमार आएंगे, लेकिन अचानक से मुखमंत्री नीतिज कुमार ने ये फैस्ता लिया और चुकि चंद कम कर्मों की दूरी पढ़ा मुखमंत्री आवास और राबरी आवास तो ऐसे में मुखमंत्री नीतिज कुमार अंदर में राज़त सुप्रीमों लालो परशाद यादव से मुलाकात करते हैं, उस वक्त तेजस्पी आदब भी मौजूद होते हैं राबरी देवी भी मौजूद होती हैं और तमाम वो चीजें बहुत चंद मिंटों की यह मुलाकात होती है और उस मुलाकात के कई मायने निकाले जा सकते हैं तो यही है वो राबरी आवास जहां पर मुखमंतिर नितीज जहां उन्होंने लालो प्रसादी आदब से मुलाकात कर चंद मिंटों में क्या बाते हुई यह देखना होगा लेकिन जो आने वाले समय है जरूर यतना क्यास लगाया जा सकता है कि हर जो राजनीतिक मुलाकात होती है उसके कुछ न कुछ मायने निकल करके सामने आते हैं त नितिस कुमार की जोड़ी जो दिका बिहार में विकास का काम कर रही है इसके अलावा दोगजार चोवीस में जो करके जो एक जूठता हुए है इसे में को सियासी न निकाले जाए कोई और प्रस्ण ना कोई बचा रहे जाए यही वज़ा है कि मुखमंत्री नितीश कुमार ने मुलाकात की और जो बैनर पोस्टर देख रहे हैं वो भी उस पर भी मुखमंत्री नितीश कुमार की रिजर पड़ी की किस तरह से तेस्वी और तमाम जो नेता हैं जो बड़े ब बैठक होने वाली है इंडिया की तो इंडिया की बैठक में क्या कुछ निकल कर सामने आएगा इसको लेकर कर भी बैठक नहीं मुख्यमंतरी नहीं मिले थे तो अब यह जो मुलाकात हुई है क्या इसके बिच कोई लिंक आप देखते हैं क्या 24 को ले करके एक नया ग्राफ भी खीचा जा सकता है तो कहीं न कहीं ये कह सकते हैं कि ये मुलाकात जो है एक राजनितिक रूप ले चुका है और जो सवाल वी बिपक्च लगातार पूछ रहा था मुकमति से कि एक वार फिर से जो है अटल ब्यारी बारज़ पे के प्रती उनक ये जनीतिस गॉतम ऐसीत लेकिंट तक की काफी चर्चा थी तो क्या लगता है कि दो सीचे देने की बात चल रही थी आरजबी और महागरबंदन की जो लोग है वो सीटों का विस्तार कैसे करेंगे या कैबिनेट में के अंदर किसको कितनी सीटे मिलेगी इसको ले करके पहले भी बैटक हो चुकी थी हलाकि इस बैटक में कॉंग्रेस की जो नाराजगी है वो भी जलक रही थी क्योंकि कॉंग्रेस चाहती है कि इस वार जो कैबिनेट का विस्तार होगा उसमें दो सीटें कॉंग्रेस को मिलने चाहिए हलाकि आरजेडी के तरफ से अभी भी यही कहा गया कि एक सीट पर ही समझोधा करना होगा कॉंग्रेस को यही वज़ा है कि जो कॉंग्रेस के इंदर खाने जो नाराजगी चल रही थी वो कहीं न कहीं धरातल पर और पटल पर देखने को मिला तो कॉंग्रेस के लिए कॉंग्रेस के शामिल होने में या कैबिनेट में सामिल होने को ले करके जोटकले लगाए जा रही है उसके भी सियासी माहने निकाले जा सकते हैं इस स्वतंतरता दिवस आजादी का जश्न मड़ाए वाइलडवादी वाटर पार्क में जहां एक सितीस अगस्त तक पाए अम्यूजमेंट पार्क, बोर्ट पार्क, जिप लाइन, हर्डल स्वीमिंग, वाटर पार्क, 360 साइकल, स्पिनर, ट्रामपुलिन, पंजीजे से कई बहतरीन ओफर, मात्र सौ रुपे में वाइलडवादी वाटर पार्क राची, काल 930-481-680